सर, मुझे काफ़ी टाइम से ocd है और मेरे दोस्त मेरे को कहते हैं कि दवाई ले लो इस चीज़ की, और मुझे दवाई लेते हुए बहुत डर लगता है। मुझे ऐसे लगता है कि कहीं मुझे इसकी आदत ना हो जाए। तो क्या आप मुझे कुछ इस बारे में बता सकते हैं कि मुझे ocd के लिए दवाई लेनी चाहिए या नहीं? क्योंकि मैंने थोड़ा सा इस पर रिसर्च किया था और मुझे पता चला है कि इसको expose and prevent rituals plus medications के साथ ठीक किया जा सकता है, लेकिन मैं फिर भी डिसीज़न नहीं ले पा रहा हूँ और मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। तो आप प्लीज़ मुझे बता दीजिए कि मैं क्या करूँ। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। ocd की मेडिसिन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, या किसी भी किस्म की मेंटल प्रॉब्लम या इमोशनल प्रॉब्लम होती है तो हमें मेडिसिन लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। देखिए, मैं इसके बारे में कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहली बात तो ये है कि जो ये दवाइयाँ होती हैं ये आपको पूरी तरीके से ठीक नहीं करती हैं। कहने का मतलब ये है कि ये आपका ocd ठीक नहीं कर सकती हैं। ये जो दवाइयाँ देती हैं, ये जो लोग दवाइयाँ देते हैं, वो आपकी उस सिचुएशन, जैसे फॉर एग्जांपल आपको ocd हो रहा है या आपको कोई भी पोस्ट ट्रोमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर है या किसी भी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम है, आप बहुत ज़्यादा घबरा रहे हैं, तो उस सिचुएशन में जो डॉक्टर्स होते हैं वो रिकमेंड करते हैं कि आप ये दवाइयाँ ले लीजिए। इससे क्या होगा कि आपकी जो एंग्जाइटी है, घबराहट है, जैसे पसीना आ रहा है, बुरी हालत हो रही है आपकी, तो वो शांत हो जाएगी। लेकिन वो तो टेम्परेरी इलाज हो गया, वो कोई परमानेंट तो है नहीं। अगर आपने ये दवाइयाँ खानी शुरू कर दी तो धीरे-धीरे आपकी बॉडी इन दवाइयों की यूज्ड टू हो जाएगी। उसके बाद आप जब इनको छोड़ना चाहेंगे तो छोड़ नहीं पाएंगे और धीरे-धीरे आपको इनकी डोज बढ़ानी पड़ेगी और इसके साथ फिर शुरू हो जाएंगे इसके साइड इफ़ेक्ट। मैं आपको एक बात बताता हूँ, कुछ लोग ये समझते हैं कि जैसे डिप्रेशन होता है, ocd होता है, इस किस्म के जितने भी रोग होते हैं ये दवाइयों से ठीक हो जाते हैं। ऐसे बहुत लोग जानते और समझते हैं। उनको ऐसा लगता है कि जैसे बुखार होता है तो हम दवाई लेते हैं ना, बुखार होता है हम दवाई लेते हैं और बुखार उतर जाता है। इसी तरीके से अगर हमें डिप्रेशन हो गया या ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर हो गया तो हम दवाई ले लेंगे, दवाई लेने से ठीक हो जाएगा। बहुत सारे डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं आपको दवाइयाँ, बहुत किस्म की दवाइयाँ मिल जाएंगी। आप सिर्फ इतना लिखो लिस्ट ऑफ ocd medicine और बहुत किस्म की दवाइयाँ आपके सामने आ जाएंगी। लेकिन क्या किसी भी एक इंसान को दवाइयाँ खा के फ़ायदा हुआ है? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं, इमोशनल प्रॉब्लम्स हैं, ये विचारों की प्रॉब्लम है, ये शारीरिक दिक्कत नहीं है, ये है सोच की दिक्कत। आप चाहे जितना मर्जी जोर लगा लो, जैसे कि कॉन्फिडेंस की कोई दवाई नहीं आती है, जैसे किसी इंसान में कॉन्फिडेंस की कमी है तो कोई कॉन्फिडेंस की दवाई नहीं आती है ना कि आपने कॉन्फिडेंस का कैप्सूल खा लिया और अब आप में कॉन्फिडेंस आ गया। इसी तरीके से ocd की कोई दवाई ही नहीं बनी है जो कि आप खा लो और आप ठीक हो जाओ। ocd की जो दवाइयाँ देते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि आपको जब वो कहते हैं आप एक्सपोज करो, प्रिवेंट रिचुअल्स करो, या आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी होती है तो आपको दवाई दे देते हैं।
तो वो दवाई क्या करती है, आपको थोड़ी जो आपकी जो हालत होती है उसमें थोड़ा सा आपका जो ब्रेन होता है वो आपको थोड़ा नींद नींद जैसा महसूस होता है। तो वो जो ब्रेन की एफिशिएंसी है वो रिड्यूस हो जाएगी ना, आपको थोड़ा सा नशा जैसे फील होता है। जैसे दवाइयाँ आमतौर पे खाते हो, खांसी जुकाम की दवाइयाँ होती हैं, थोड़ा सा नशा होता है ना, और नशे जैसा फीलिंग आता है, नींद आती है हल्की हल्की, तो वैसे ही होने लग जाता है। लेकिन मैं काफ़ी लोगों से बात की है इस बारे में, तो वो मुझे बताते हैं कि ना वो सारा दिन नींद में ही रहते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, नींद में रहते हैं, और दवाइयाँ भी बहुत एक्सपेंसिव होती हैं। एक लड़का मिला था मेरे को, वो बोलता था कि उसके एक वीक की दवाई का खर्चा करीब सात आठ सौ रुपये का है, सिर्फ दवाई दवाइयों का, और डॉक्टर से कंसल्टेशन तो अलग ही चीज़ है। सात आठ सौ रुपये की दवाई वो एक वीक में खाता है और वो नींद में ही रहता है, नशे में ही रहता है, और वो कुछ भी चीज़ पे फोकस नहीं कर सकता है, कुछ कर ही नहीं सकता है जब वो नींद में ही है तो। और इससे उसके दिल और शरीर के जो दूसरे अंग हैं उस पर असर पड़ने लग गया है, और कहीं से लेके कहीं तक भी कोई संभावना नहीं है कि ये डॉक्टर बोल दे कि अब आप इसको छोड़ दो, अब आप ठीक हो जाओगे। बहुत सारे लोग मैं जानता हूँ ऐसे पेशेंट्स हैं जो दवाइयाँ इन्होंने बहुत लंबे समय तक खाई हैं <clears throat> और उसका जो असर हुआ है ना उनके दिल पे हुआ है, उन्होंने दिल के इतने रोग उनको लग गए हैं और बहुत बहुत किस्म की, जैसे उनका पेट ठीक नहीं रहता है, घबराहट बहुत होती है, बेचैनी बहुत महसूस होती है, अकेलापन बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, तो ये सब होता है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ इस चीज़ का, मैंने जो भी बातें बताई हैं वो मैंने बातें बताई हैं एक्सपीरियंस के ऊपर, जो लोग इन चीज़ों को ट्राई किया है, जो लोग दवाइयाँ खाते हैं या खाई हैं, उनके जो एक्सपीरियंस रहे हैं, उन्होंने मुझसे अपने एक्सपीरियंस शेयर किए हैं और मैंने आपको वो चीज़ बताई है। बाकी आपकी कॉमन सेंस है, आप यूज़ कर सकें। अगर आप ocd का रीज़न जानने की कोशिश करते हैं तो डॉक्टर्स उस चीज़ को लेके भी एक राय नहीं है उनकी। वो कहते हैं कि कभी जेनेटिक फैक्टर्स हो सकते हैं, कभी एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, कहीं से भी ट्रिगर कर सकता है। लेकिन ज़्यादातर जो एम आर आई स्कैन्स होते हैं, एम आर आई स्कैन से ये देखा गया है कि वो जो ग्रे मैटर होता है वो कम होता है ocd पेशेंट्स में, उसकी जो अमाउंट है वो कम होता है। अब ग्रे मैटर जो होता है वो इंपॉर्टेंट होता है इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने के लिए। लोग जो नॉर्मल होते हैं वो इंफॉर्मेशन प्रोसेस कर लेते हैं, जो ocd पेशेंट्स होते हैं उनका माइंड प्रॉपरली कन्विंस ही नहीं हो पाता कि उन्होंने कोई काम कर दिया है। इसी वजह से वो रिपीट करते हैं चीज़ें और रेपिटेशन से वो काम ख़राब हो जाता है। कुछ लोग बोलते हैं सेरोटोनिन की वजह से भी होता है, सेरोटोनिन की कमी की वजह से भी होता है। सेरोटोनिन की कमी तो बहुत आसानी से दूर कर सकते हैं, बहुत ऐसे नेचुरल सोर्सेज होते हैं फूड के जैसे सेरोटोनिन की कमी पूरी हो जाती है। वैसे मैं कुछ देसी तरीके बता सकता हूँ जो कि आप इस्तेमाल करेंगे तो उसका फ़ायदा होता ही होता है। जैसे ये ड्राई फ्रूट्स होते हैं, ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा भिगो के आप रख दें और आप उनको जब यूज़ करते हैं तो आपको वो सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे, vitamin A, B, C, D, E, K जो भी चाहिए होता है वो न्यूट्रि-, न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे, जो कि डॉक्टर्स बोलते हैं एक अच्छे माइंड के लिए बहुत ज़रूरी होता है। एक और इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। ये सब करके देख लो आप, आप अच्छे से एक्सरसाइज करके देख लो, अच्छा न्यूट्रिशन लेके देख लो, ये सब चीज़ें मैं ये नहीं कहता ज़रूरी नहीं है, ये बहुत चीज़ें ज़रूरी हैं। छः चीज़ें तो मैं बता देता हूँ आपको, बहुत चीज़ ज़रूरी है। सबसे पहले है वाटर, एयर, सनलाइट, ठीक है ना? तीन तो ये चीज़ें होगी, हवा, पानी और सूर्य की रोशनी। फिर उसके बाद आता है डाइट, आपकी जो खुराक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, नींद और एक्सरसाइज, ये छह चीज़ें हो जाती हैं। मैं फिर से बता देता हूँ आपको, हवा, पानी, सूर्य की रोशनी, नींद, खुराक और एक्सरसाइज, ये छह चीज़ों की कमी की वजह से आपका दिमाग अफेक्ट होगा ही होगा, बीमार या उसकी जो एफिशिएंसी है, प्रोडक्टिविटी है, वो कम बिल्कुल पक्के तौर पे होगी। आप अगर नॉर्मल व्यक्ति भी हैं ना तब भी होगी। ग्रे मैटर के बारे में ये कहा जाता है कि आप फिजिकल एक्सरसाइजेस करते हैं, मेंटल एक्सरसाइजेस करते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ फिजिकली कर रहे हो और मेंटल छोड़ दी, फिजिकल भी करनी है। थोड़ा सा आधा घंटा आपको चलना है, पैदल चलना है और हो सके तो तेज़ चलना है ताकि थोड़ी सी दिल की धड़कन बढ़े आपकी। <clears throat> दिल की धड़कन जब बढ़ेगी, पसीना निकलेगा, तो वो आपके दिल के लिए, दिमाग के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि खून का दौरा होगा और जब खून का दौरा अच्छे से पूरे शरीर में होगा तो सारे शरीर को अच्छे से ऑक्सीजन की सप्लाई मिलेगी और आपकी जो दिमाग है, एक तो त्वचा है उसमें भी थोड़ा निखार आएगा और जो दिमाग है उसको भी फ्यू, ऑक्सीजन को तो ईंधन बोलते हैं, फ्यूल बोलते हैं, तो दिमाग को फ्यूल मिलेगा। लेकिन ये सब चीज़ें लोग करते हैं और ये सोचने लग जाते हैं कि अब वो ठीक हो जाएंगे। ठीक नहीं होते हैं। आपने एक जैसे बोल दिया ना, जैसे आपने घर बनाना है तो घर बनाने के लिए जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो वो तो ले आए। चलो आपको सिंपल एग्जांपल बताता हूँ। जैसे आपने चाय बनानी है, चाय बनाने के लिए आपने जो भी चीज़ें लगती हैं वो सारी तो ले आए, लेकिन अब लेके आने से चाय थोड़े बन जाएगी। चाय बनाने के लिए वो सब चीज़ों की ज़रूरत होती है जो कि चाय बनाने के लिए ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उसके बाद का प्रोसेस होता है। सबसे पहले प्रोसेस तो होता है चीज़ों को लेके आना, वो एनवायरनमेंट क्रिएट करना। तो जब आप ये सब करोगे, एक्सरसाइज करोगे, फिजिकल, मेंटल, और फालतू के कचरे से खुद को दूर रखोगे, जैसे लोग टीवी देखते हैं, सोशल मीडिया देखते हैं, वहाँ पे वायलेंस देखते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं मीनिंगलेस चीज़ों में। तो मीनिंगलेस चीज़ें आप जब भी कुछ करते हो, आप देखो तो सही कि आपको मिल क्या रहा है। <clears throat> बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो लोग करते रहते हैं, उनको प्रोडक्टिव नहीं होती हैं, वो रियलाइज़ ही नहीं करते, वो एडिक्ट हो जाते हैं। एडिक्शन बहुत बुरी चीज़ होती है, वो आपका टाइम ख़राब करता है, टाइम के साथ एनर्जी ख़राब करता है, एनर्जी ख़राब के साथ फोकस भी ख़राब होता है। तभी तो आपका दिमाग ख़राब होता है, क्योंकि जब आपने टाइम वेस्ट कर दिया, एनर्जी वेस्ट कर दी, फोकस वेस्ट कर दिया, तो माइंड तो अपने आप ख़राब होना ही होना है। आप अपना टाइम सुधार लो, अपने आप एनर्जी सुधर जाएगी, अपने आप फोकस सुधरेगा और माइंड पे फ़र्क पड़ेगा। ये सब चीज़ें होती हैं। तो मेरे कहने का मतलब है, अभी मैं सिर्फ अपनी बात को इतना ही रखूँगा, यही कहना चाहता हूँ कि दवाइयाँ खाने से कुछ नहीं होगा। दवाइयाँ खाने से आप बस थोड़ा सा आपको नशा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन आपको लंबे समय तक कंटिन्यू करनी पड़ेंगी और रिज़ल्ट कुछ नहीं होगा, क्योंकि डॉक्टर्स को भी नहीं पता कि माइंड असल में काम करता कैसे, because mind is very complicated organ in our body. <clears throat> सही से कोई डॉक्टर नहीं कह सकता कि माइंड कैसे काम करता है।
तो दवाइयों से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ कभी कभी किसी को बहुत ज़्यादा जैसे ट्रॉमा से कोई गुजरा है और बहुत ज़्यादा बुरी हालत है तो उस सिचुएशन में दवाइयाँ चल सकती हैं थोड़े वक्त के लिए, लेकिन दवाइयों पे डिपेंड हो जाना और दवाइयों से ocd ठीक हो जाना वो नहीं होता है। ocd ठीक करने के लिए आपको अपने विचारों पे काम करना पड़ेगा। तो जो सवाल था वो ये था कि दवाइयाँ खानी चाहिए कि नहीं खानी चाहिए। दवाइयाँ खाओ जितनी मर्ज़ी खाओ, लेकिन साइड इफ़ेक्ट्स दवाइयों से बहुत होते हैं, इतने साइड इफ़ेक्ट होते हैं कि दिल, दिमाग धीरे धीरे ये ख़राब होने लग जाते हैं और इसका असर भी व्यक्ति के शरीर पे साफ दिखाई देने लग जाता है। तो आप जो भी दवाई खाना चाहते हैं, इस चीज़ को समझ लीजिए कि दवाई से ocd ठीक नहीं होता है, सिर्फ एंग्जाइटी, घबराहट कुछ देर के लिए शांत हो जाती है। मैं फिर भी आपसे ये कहना चाहूँगा, मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे जो एक्सपीरियंस मुझे हुआ है लोगों से बात करके तो मैंने आपसे वो शेयर किया है। Thank you.